नमस्कार, 7Exam के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रतियोगी परीक्षाओं को दृष्टिकोण में रखते हुए हम उन आगामी खेल प्रतियोगिताओं पे चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्रिकेट एशिया कप 2022 का आयोजन किस देश में होगा? ऑप्शन भारत, ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका, पाकिस्तान। तो सही ऑप्शन इसका होगा श्रीलंका। ये संस्करण पंद्रहवां संस्करण है। आयोजन श्रीलंका में 27 अगस्त से 11 सितंबर 2022 तक किया जाएगा। 2018 में आखिरी बार एशिया कप खेला गया था, जिसे भारतीय टीम ने जीता था। भारत टूर्नामेंट का सबसे सफल देश रहा है। टीम ने उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ नब्बे, इक्यानवे और सन उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार दस, दो हज़ार सोलह और 2018 में इस टूर्नामेंट को अपने नाम किया था। श्रीलंका की टीम पांच खिताब जीतकर दूसरे नंबर पर है। बीसीसीआई के वर्तमान सचिव हैं जय शाह। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला स्नो मैराथन का आयोजन कहाँ हुआ? श्रीनगर जम्मू कश्मीर, लेह लद्दाख, मसूरी उत्तराखंड, लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश। सही ऑप्शन है लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश। माइनस दस डिग्री सेल्सियस में भारत में पहली बार स्नो मैराथन का आयोजन किया गया। स्नो मैराथन में भारतीय सेना के जवान के अलावा नेवी के जवान तथा देश के अन्य हिस्से से आए धावकों ने इसमें हिस्सा लिया था। महिला वर्ग की विजेता रही इसमें कांजा की तांजिन डोमला और पुरुष वर्ग के विजेता थे इसमें कर्नाटक के शाश्वत। अगला क्वेश्चन है, बीसवीं राष्ट्रीय पैरा एथलीट चैंपियन 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कलकत्ता, भुवनेश्वर, पुणे की अहमदाबाद में। तो इसका सही ऑप्शन होगा भुवनेश्वर। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर स्थित कलिंग स्टेडियम में ये प्रतियोगिता संपन्न हुई थी। ये बीसवां संस्करण था। कलिंग स्टेडियम में 28 से 31 मार्च के बीच में इसका आयोजन किया गया था। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? भारत, ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश, इंग्लैंड। तो सही ऑप्शन होगा ऑस्ट्रेलिया। इसका संस्करण था ये आठवां संस्करण है ये। नौवां संस्करण का आयोजन 2024 में वेस्टइंडीज और अमेरिका में होगा। आईसीसी का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। आईसीसी के अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले, जो न्यूजीलैंड के हैं। आईसीसी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी मनु साहनी हैं। आईसीसी का मुख्यालय दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में है। महिला फीफा विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? भारत और श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, जापान और रूस या चीन और भारत। तो सही ऑप्शन होगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। यह नौवां संस्करण होगा।
संयुक्त मेजबानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड करेंगे। इसमें टोटल 32 टीमें भाग लेंगी और फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international de football association. SAFF under 80 महिला चैंपियनशिप 2022 खेल का आयोजन कहाँ शुरू हुआ? गुजरात, जमशेद नगर, पुणे या लखनऊ? तो सही ऑप्शन है जमशेद नगर में। तीसरा संस्करण था, इसकी मेजबानी झारखंड कर रहा था। भारत को बांग्लादेश से शून्य एक से हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन प्रतियोगिता में बेहतर गोल के अंतर के कारण भारत को विजेता घोषित किया गया था। सर्वाधिक गोल करने वाली खिलाड़ी का पुरस्कार लिंडा कॉम को दिया गया था। टाटा आईपीएल 2022 खेल का आयोजन किस देश में होगा? भारत, चीन, ऑस्ट्रेलिया या दक्षिण अफ्रीका? तो सही ऑप्शन होगा भारत। ये पंद्रहवां संस्करण होगा। इसमें 10 टीमें भाग लेंगी और मुंबई के Brabourne stadium, Wankhede stadium, doctor D Y Patil sport academy stadium और पुणे के महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन में ये मैच खेले जाएंगे। शीतकालीन युवा ओलंपिक 2024 का आयोजन कहाँ होगा? बीजिंग, नई दिल्ली, गोंगवॉन या अफ्रीका में? तो सही ऑप्शन होगा गोंगवॉन, दक्षिण कोरिया। संस्करण चौथा संस्करण है ये। इसकी मेज़बानी दक्षिण कोरिया कर रहा है। इसमें टोटल 10 टीमें भाग लेंगी। इसका मोटो है लेट्स मेक इट टुगेदर. महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? भारत, इंग्लैंड, फ्रांस, दक्षिण अफ्रीका। इसका सही ऑप्शन होगा दक्षिण अफ्रीका। यह आठवां संस्करण है। मेजबानी दक्षिण अफ्रीका करेगा। गत विजेता ऑस्ट्रेलिया, जो कि पांच बार इस टूर्नामेंट को जीत चुका है। अब तक खेले गए सात महिला क्रिकेट विश्व कप सिर्फ तीन देशों के नाम है। ऑस्ट्रेलिया पांच बार जीता है, इंग्लैंड एक बार, वेस्टइंडीज एक बार और प्रथम विजेता 2009 में इंग्लैंड था। इकतीसवां राष्ट्रीय पूर्व एशियाई खेल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? मलेशिया, सिंगापुर, वियतनाम कि फिलीपींस? तो सही ऑप्शन होगा वियतनाम। ये इकतीसवां संस्करण है, इसकी मेज़बानी वियतनाम करेगा। यह कंबोडिया के नोम पेन्ह में आयोजित किया जाएगा। यह दक्षिण पूर्व एशिया का सबसे बड़ा द्विवर्षीय खेल आयोजन है। इसका मोटो है एक मजबूत दक्षिण पूर्व एशिया के लिए। बारहवां आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? भारत, इंग्लैंड, श्रीलंका या न्यूजीलैंड? सही ऑप्शन होगा न्यूजीलैंड में। मेज़बानी न्यूजीलैंड कर रहा है। विजेता है ऑस्ट्रेलिया, सात बार का विजेता है। ऑस्ट्रेलिया ने महिला विश्व कप के फाइनल में इंग्लैंड को मात दी। भारत ने दो बार फाइनल में जगह बनाई, लेकिन अभी तक एक भी खिताब वो नहीं जीत पाया है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान टेस्ट और वनडे में इस समय मिताली राज हैं।
पहला संस्करण 2009 में खेला गया था। इसके प्रथम विजेता हैं इंग्लैंड और पहला मेजबान राष्ट्र भी इंग्लैंड था। 40 साल के इतिहास में कौन सा देश पहली बार ओलंपिक समिति सत्र 2023 का मेजबानी करेगा? भारत, इंग्लैंड, डेनमार्क की अफ्रीका? तो सही ऑप्शन है भारत। इससे पहले साल उन्नीस सौ तिरासी में नई दिल्ली में इस बैठक का आयोजन हुआ था। भारत उन्नीस सौ तिरासी के बाद दूसरी बार सत्र की मेजबानी करेगा। ओलंपिक समिति की बैठक का आयोजन 2023 की गर्मियों में मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में होगा। आईओसी में कुल 101 सदस्य हैं। भारत का कौन सा राज्य पहली बार विश्व बाधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप 2023 का मेजबानी करेगा? उत्तर प्रदेश, केरल, पंजाब या हरियाणा? सही ऑप्शन है केरल। अखिल भारतीय खेल परिषद को केरल में पहली बार विश्व बाधित टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप की मेजबानी करने की मंजूरी मिली है। केरल के सापेक्ष में अगर हम बात करें तो केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल के दो नृत्य हैं, पहला है कथकली, ये शास्त्रीय नृत्य है, दूसरा मोहिनी अट्टम एक एकल नृत्य है। राज्यपाल यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान, मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? London, Antigua West Indies, Sydney Australia, Melbourne Australia. सही ऑप्शन होगा एंटीगुआ वेस्ट इंडीज में। संस्करण ये चौदहवां संस्करण था। मेजबानी वेस्ट इंडीज ने किया। विजेता भारत पांचवी बार, उप विजेता इंग्लैंड थी इसमें। इंग्लैंड टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंचने वाली पहली टीम बन गई। पहला जो वेस्ट इंडीज में आयोजित किया गया था, बांग्लादेश गत वर्ष चैंपियन था उसमें। आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी 2025 किस देश में आयोजित किया जाएगा? भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका। तो सही ऑप्शन है पाकिस्तान। इस बार की जो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 की मेज़बानी है वो पाकिस्तान करेगा। विश्व क्रिकेट परिषद आईसीसी द्वारा आयोजित की जाने वाली एक, एक द्विवर्षीय प्रतियोगिता है। इसे मिनी विश्व कप के नाम से भी जाना जाता है। उन्नीस सौ अट्ठानबे से शुरू होकर अभी तक कुल आठ बार इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। प्रथम विजेता इसका जो था वो दक्षिण अफ्रीका और उप विजेता जो है वेस्ट इंडीज था। भारत अब तक दो बार इस प्रतियोगिता को जीत चुका है। एक बार भारत और श्रीलंका संयुक्त रूप से 2002 में जीते थे और 2013 में भारत प्रतियोगिता जीता था। आईसीसी के नए अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 किस देश में आयोजित किया जाएगा? उड़ीसा, दिल्ली, हरियाणा, केरल। सही ऑप्शन होगा उड़ीसा। ये पंद्रहवां संस्करण है, मेजबानी भारत कर रहा है। भारत में वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद से यह चौथा मौका है जब हॉकी विश्व कप की मेजबानी की जाएगी। भारत ने आखिरी बार 1975 में पुरुष हॉकी विश्व कप को जीता था। उड़ीसा की बात करें हम यहाँ पे तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर और उड़ीसा के राज्यपाल हैं गणेशी लाल। अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 का आयोजन किस देश में हुआ? Sydney Australia, Melbourne Australia, Delhi Bharat या लंदन इंग्लैंड? सही ऑप्शन है मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में। ये 110वां संस्करण था, मेजबानी ऑस्ट्रेलिया ने किया। राफेल नडाल ने जीता ऑस्ट्रेलिया ओपन का खिताब और फाइनल में उन्होंने डैनिल मिदवेदेव को हराकर 21वां ग्रैंड स्लैम जीता। राफेल नडाल स्पेन के एक टेनिस खिलाड़ी हैं। आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में होगा? काहिरा मिस्र, Melbourne Australia, Delhi Bharat, London England. सही ऑप्शन होगा काहिरा मिस्र। ISSF international shooting sport federation. भारतीय निशानेबाजों ने मिस्र के काहिरा में आयोजित आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2022 में कुल सात पदक जीते, जिनमें चार स्वर्ण पदक, दो रजत पदक और एक कांस्य पदक था। Women's 25 metre pistol team जो है वो स्वर्ण पदक जीती। इस टीम में थे राही सरनोबत, ईशा सिंह और Rhythm Sangwan. Men's 10 metre air pistol में स्वर्ण पदक सौरभ चौधरी ने जीता। वुमेन्स 10 मीटर के एयर पिस्टल टीम में स्वर्ण पदक में जीता है ईशा सिंह ने, Nivetha Paramanatham, Ruchira Vinerkar. 25 metre rapid fire pistol mix team में स्वर्ण पदक में थे रिदम सांगवान और अनीस भानवाला। तेईसवें फीफा विश्व कप 2026 का आयोजन किस देश का समूह करेगा? France, Germany, Italy, Australia, New Zealand, Indonesia, Spain, Croatia, संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, मैक्सिको। सही ऑप्शन होगा संयुक्त राज्य America, Canada, Mexico. FIFA federation international the football association. FIFA विश्व कप एक अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता है जो हर चार वर्ष के बाद आयोजित होता है। पांच बार फीफा विश्व कप जीत के साथ ब्राजील सबसे सफल टीम में से एक है। Thank you to watching this video. Please subscribe my YouTube channel.